हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, Paynearby पोर्टल में जो है axis bank का जो अकाउंट ओपनिंग सुविधा है वो लाइव कर दिया गया है। अब दोस्तों आप Paynearby पोर्टल से axis bank का TDS free current account open कर सकते हैं, जिस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। और दोस्तों आप Paynearby से axis bank का ज़ीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट अपने ग्राहकों का ओपन कर सकते हैं, उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। इन दोनों वीडियो का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो फटाफट उसे चेकआउट करके आप देख सकते हैं। और दोस्तों आप अपना TDS free current account open कर सकते हैं और अपने ग्राहकों का zero balance saving account open करके बहुत ही अच्छे खासे कमीशन जो है आप कमा सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जब अकाउंट ओपन कर लेंगे तो आपको मोबाइल बैंकिंग कैसे एक्टिवेट करना है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करना है। और दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो इस वीडियो से रिगार्डिंग तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। दोस्तों चलिए ले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। दोस्तों पहले सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है और ओपन करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है axis bank ऐप। आप यहाँ पे लिख के टाइप करके आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये axis bank ऐप जो है ये ओपन हो जाएगा, मोबाइल बैंकिंग ऐप है ये। अब दोस्तों आपको इंस्टॉल इसे कर देना है अपने मोबाइल फ़ोन में। अभी दोस्तों देख सकते हैं फाइनली ये जो ऐप है हमारे मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद से ये एप्लीकेशन ओपन होगा और यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको क्या करना है, स्किप पे क्लिक कर देना है। स्किप पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए आएगा, तो यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों ये आपका जो नंबर है वो वेरीफाई करेगा। तो दोस्तों वो नंबर जो है आपके मोबाइल फ़ोन में लगा होना चाहिए, मतलब कि वो सिम जो है जो आपके बैंक खाते में दर्ज है वो आपके इस मोबाइल फ़ोन में लगा होना चाहिए। आप आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद से सिम को यहाँ पे आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगेन आपको परमिशन अलाउ करना है तो यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों then आपको यहाँ पे एसएमएस एक डिलीवर्ड होगा और यहाँ पे ऑटोमेटिक जो एसएमएस है वो सेंड हो जाएगा और ये ऑटोमेटिक ये जो आपका सिम है ये वेरीफाई हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे इंटर नेम में आपको अपना नाम टाइप करना है और इस बॉक्स में चेक कर देना है। और चेक करने के बाद से यहाँ पे I agree पे क्लिक करके और दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक छः डिजिट का एम पिन बनाने के लिए बोलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक छः न्यूमेरिक अंक वाला आपको एक छः डिजिट का पिन बना लेना है। दोस्तों जो पिन आप इसमें टाइप करेंगे सेम आपको यहाँ पे नीचे वाले में भी टाइप कर देना है। और टाइप करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे सबमिट या कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे सबमिट या कंटिन्यू करने के लिए नहीं आया, ये ऑटोमेटिक आपको कंटिन्यू हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ये फिंगरप्रिंट जो है एक्सेस करने के लिए, इनेबल करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे आपको इनेबल ये ऑन है अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करना है और आपको प्रोसेड पे क्लिक करके एक बार जो है आप अपने फिंगर को यहाँ पे एक्सेस कर देंगे। तो यहाँ पे जो दोस्तों ये है आपका जो है सक्सेसफुली ये जो आपका फिंगरप्रिंट है ये एक्सेस हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोसेड पे क्लिक करना है। अभी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑथेंटिकेशन देना है। तो दोस्तों ऑथेंटिकेशन के लिए यहाँ पे आपको नीचे कंप्लीट नाउ का ऑप्शन दिया है, आपको कंप्लीट नाउ पे क्लिक करना है। कंप्लीट नाउ पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए जा रहे हैं। पहला इंटरनेट बैंकिंग है और दूसरा दोस्तों आपको जो है वो डेबिट कार्ड है और तीसरा जो है ओटीपी के सिस्टम के द्वारा है। तो दोस्तों ओटीपी वाले में आपको कस्टमर आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों जो कस्टमर आईडी है, जब आपके पास डेबिट कार्ड आता है, एटीएम कार्ड आता है, तो उसमें आपके एटीएम कार्ड जिस पे जिस पेज पे चिपकाया गया रहता है उस पर आपको जो है कस्टमर आईडी जो है उस पर लिखा रहता है। तो आप वहाँ से कस्टमर आईडी देख के और आपको इसमें फिलअप कर देना है और फिलअप करने के बाद से प्रोसेड वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। प्रोसेड पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना date of birth fill up करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे पैन नंबर दिया हुआ है, तो यहाँ पे पैन नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद से दोस्तों आपको प्रोसेड पे क्लिक कर देना है। प्रोसेड पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे जो है आपका मोबाइल नंबर शो करने लगेगा और उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी जो है वो शो करेगी। तो दोस्तों ये आपका दोनों रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे ये बोल रहा है सेंड ओटीपी के लिए, तो दोस्तों यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों सेंड ओटीपी पे क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी एक ओटीपी गया है और आपके एक रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भी ओटीपी गया है। उन दोनों को यहाँ पे आपको मोबाइल वाले में मोबाइल ओटीपी, ईमेल वाले में आपको ईमेल ओटीपी भर देना है और भरने के बाद से आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक्सेप्टेंस ऑफ यूज गाइडलाइन आ जाएगा। यहाँ पे आपको गॉट it पे क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग है ये ओपन हो गया है। दोस्तों यहाँ पे बता रहा है हमारे अकाउंट में जो है वो दो सौ पाँच रुपये बैलेंस है और यहाँ पे ट्रांजेक्शन भी दिखा रहा है। दोस्तों व्यू ऑल ट्रांजेक्शन पे क्लिक करके और दो से भी अधिक जो है वो आप ट्रांजेक्शन जो है वो आप देख सकते हैं। अभी फिलहाल मेरे में दो ही ट्रांजेक्शन हुआ है, इसलिए मेरे में व्यू ऑल भी अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अभी आपको दो ही दो ही यहाँ पे ट्रांजेक्शन जो है वो शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक करके आप अपना स्टेटमेंट भी देख सकते हैं। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे रिक्वेस्ट स्टेटमेंट भी दिया हुआ है। तो दोस्तों रिक्वेस्ट स्टेटमेंट पे क्लिक करके आप दोस्तों जो है छः महीने, साल भर, दो साल का जो है वो आप स्टेटमेंट अपने ईमेल पे मंगा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स पे क्लिक करके आप चाहें तो अपना अकाउंट का डिटेल्स भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपका आईएफएससी कोड। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि सर आईएफएससी कोड कैसे मिलेगा, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका आईएफएससी कोड भी यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे आपके बैंक का स्टेटस भी शो कर रहा है कि आपका बैंक एक्टिव है या इनएक्टिव है।
उसके बाद से दोस्तों स्क्रॉल करके जब आप नीचे आएंगे तो आपको नीचे यहाँ पे आपकी पर्सनल डिटेल्स भी आपकी शो करेगी। अब दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे सेव वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों ये एक बार जो आपका जितना भी डेटा है ये एक बार अपडेट हो गया है। अब इसको ओके पे आपको क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ अगर आपको किसी भी प्रकार का पेमेंट करना है तो आपको यहाँ पे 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 क्लिक करना है। आप यहाँ पे सेंड मनी पे क्लिक करके आप पैसे भेज सकते हैं, भीम यूपीआई से भेज सकते हैं, स्कैन करके अभी आप पे कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे रिचार्ज एंड बिल का ऑप्शन दिया है, आप इस पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल या अपने डीटीएच या किसी भी प्रकार का कोई भी इलेक्ट्रिसिटी बिल हो तो आप उसे भी पे कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मोर पे क्लिक करना है। मोर पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं अकाउंट्स पे क्लिक करके अपना अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिया है, तो दोस्तों आप इसमें क्रेडिट कार्ड को अपने जोड़ के आप अपने क्रेडिट कार्ड का यहाँ पे स्टेटमेंट देख सकते हैं, कितने रुपए ड्यू है वो सारी चीज़ें जो है वो आप देख सकते हैं। एफ डी आर डी पे क्लिक करके आप अपने मोबाइल बैंकिंग से ही एफ डी आर डी कर सकते हैं। लोन पे क्लिक करके दोस्तों आप अपना लोन अकाउंट जो है इसी से मैनेज कर सकते हैं, उसका पेमेंट कर सकते हैं, उसका स्टेटमेंट देख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करके किसी भी टाइप का आप इन्वेस्टमेंट आप जो है इससे कर सकते हैं। यहाँ पे फॉरेक्स कार्ड का भी ऑप्शन आपको दिया है, डीमेट अकाउंट भी इससे ओपन कर सकते हैं, इंश्योरेंस भी आप इससे कर सकते हैं, अपना कार्डलेस कैश विड्रॉ भी आप इससे कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको माई प्रोफाइल का ऑप्शन दिया है, इससे आप अपना प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। पे माई ड्यूज़, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी ड्यूज़ है आप यहाँ पे इसे सेट करके आप पे कर सकते हैं। चेक पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे आप जो है चेक के लिए रिक्वेस्ट आप डाल सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे चेक के लिए आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, यहाँ पे रिक्वेस्ट चेक दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे चेक स्टेटस स्टॉप चेक, अगर आप चाहें तो चेक के लिए अगर आपने रिक्वेस्ट डाल दिया है, आप उसका स्टेटस देखना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके जो है वो अपना स्टेटस भी देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं आए तो आप इसे यहाँ से आप रोक भी सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इसमें जो चेक की सर्विस है वो बिल्कुल फ्री है, किसी भी प्रकार का कोई जो है चार्ज चेक पे नहीं लगता है। अदर सर्विसेज पे क्लिक करके दोस्तों इसमें और भी जितनी भी सर्विसेज हैं आप उसका लाभ जो है आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ और भी इसमें कौन-कौन सी जो है सर्विसेज आपको मिल जाती हैं। दोस्तों यहाँ पे अभी ये लोडिंग कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे अदर सर्विसेज में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे ब्लॉक डेबिट कार्ड, अपने डेबिट कार्ड को आप ब्लॉक कर सकते हैं। चेंज ऑफ होम ब्रांच, अपने होम ब्रांच को चेंज कर सकते हैं। रिक्वेस्ट चेकबुक कर सकते हैं, अपडेट एड्रेस कर सकते हैं, यहाँ पे अपडेट ईमेल आईडी कर सकते हैं, मोबाइल नंबर को भी अपडेट कर सकते हैं, अपने नॉमिनी को भी अपडेट कर सकते हैं और डेबिट कार्ड को भी दोस्तों यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं आप डेबिट कार्ड पे अगर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने डेबिट कार्ड को भी बहुत ही आसानी तरीके से जो है वो आप मैनेज कर सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे हमारा डेबिट कार्ड जो है ओपन हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एटीएम विड्रॉल लिमिट जो है यहाँ पे आप लगा सकते हैं। एक दिन में आपका ये जो मैक्सिमम लिमिट है वो चालीस हज़ार का है, आप चाहें तो इसे कम कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे बंद भी कर सकते हैं। यहाँ पे पीओएस लिमिट, किसी भी प्रकार का कोई भी पीओएस से अगर आप खरीदारी करते हैं तो उसका लिमिट लगा सकते हैं, आप चाहें तो इसे बंद भी कर सकते हैं। ई कॉमर्स किसी भी टाइप का ऑनलाइन खरीदारी करना चाहते हैं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, नहीं यूज करना है तो आप इसे बंद भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्टैक्टलेस लिमिट जो है, आप चाहें तो इसे भी आप बढ़ा सकते हैं या तो आप इसे बंद कर सकते हैं। मतलब ये जो डेबिट कार्ड है ये पूरी जो है आपके मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आपके उंगलियों के सहारे ये चलेगा। अगर आप चाहेंगे किसी सर्विस को यूज करना तो यूज करेंगे, नहीं तो आप इसे बंद भी कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई आपके साथ फ्रॉड नहीं कर पाएगा। जैसे अगर आपका डेबिट कार्ड गुम हो जाता है, कोई आपका दोस्त है उसने ने चुरा लिया, या कोई आपके जानने वाला है आपके डेबिट कार्ड को चुरा लिया है, वो आपका पिन भी जानता है, तो आप यहाँ पे जितना भी सर्विस है ये सारे सर्विस को आप बंद कर देंगे, वो किसी भी प्रकार का यूज़ नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों बहुत सारी इसमें जो फैसिलिटी है जो आपको दिए हुए हैं, जो कि आप यूज़ करने के बाद से जो है आप बिल्कुल खुश हो जाएंगे। और ये काफ़ी शानदार मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है। मुझे नहीं लगता है कि इसे यूज़ करने के बाद से किसी भी प्रकार को आप बैंक में जाने की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों बहुत ही शानदार मोबाइल बैंकिंग है और आप इसे अपना भी ओपन कर सकते हैं। जितने भी Paynearby के दुकानदार हैं इसे वो अपना ओपन करके अपना जो उनका करंट अकाउंट है उसे मैनेज कर सकते हैं। और ये जो मोबाइल बैंकिंग है इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्राहकों को भी जो है इसका लाभ दिलाएं, क्योंकि ग्राहक भी इसे यूज करके काफ़ी जो है वो खुश हो जाएगा। तो दोस्तों I hope आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।